Stock market क्या खास है यार इसमें? देखिए सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल बात है। आप नौकरी करते हो नौ से छह, जिसमें आप खुद लगते हो, काम करते हो, उसके बाद पैसा कमाते हो। ये जिंदगी भर में भी ऐसा ही चलता रहे, लेकिन आप धनवान या वर्दी तब बनते हो जब आपका पैसा आपके लिए कमाता है। और उसके लिए Share Market, mutual funds, ये बहुत अच्छे तरीके हैं। इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपका पैसा आपके लिए कमा रहा होगा। आप बात को समझिए। और इसलिए Stock market और Share Market बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसलिए mutual funds और वो सारे जितने ये जो इन्वेस्टमेंट के जो पर्पसेस हैं आज के टाइम पे, वो बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसलिए आप लोगों का अपनी सैलरी में से आप जो भी कमाते हो उसमें से 10-15% इन्वेस्ट करना बेहद इंपॉर्टेंट है। क्यों? अंतर देखिए, फन फैक्ट देखिए जरा ध्यान से। रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करते हैं, सब लोग जानते हैं धीरूभाई अंबानी, उसके बाद Mukesh Ambani, सब लोग जानते हैं ना। आप बिलीव नहीं करेंगे, this is an amazing fact. सन 2000 में, सन 2000 की बात करेंगे, सन 2000 में रिलायंस का जो स्टॉक प्राइस था, रिलायंस इंडस्ट्रीज के लिए रिलायंस, रिलायंस का जो स्टॉक प्राइस था वो चौरासी रुपए था, 84 रुपीज ओनली। चौरासी रुपए से 2022 में इसका स्टॉक प्राइस है, स्टॉक प्राइस कितना है? 2631 रुपए। ओ my God. जरा समझिए कि अगर आपके मम्मी ने, पापा ने, है ना, या फिर आप अगर यंग हैं, मतलब अगर 2000 में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते थे, अगर आप चौरासी रुपए का एक भी स्टॉक खरीदा होता तो वो आप 2600 रुपए का होता। और मान लो आपने 100 स्टॉक खरीदे होते तो आप एक बार अंतर चेक कर लो आपने कितना पैसा अभी तक कमा लिया होता। सो, हाँ, लेकिन ये जरूर है 22 सालों में इतना परिवर्तन आया। और ये तो मैं आपको एक फन फैक्ट बता रहा हूं। लोगों ने चौरासी रुपए में उस टाइम पे मान लो किसी ने एक लाख, एक लाख शेयर्स अगर किसी ने खरीदे होंगे तो आज वो मिलीनियर तो आराम से बन गया होगा। तो ये फन फैक्ट है। It's a long term game, और लॉन्ग टर्म गेम में आपको थोड़े रिस्क में ज्यादा रिटर्न मिलते हैं। वो कहते हैं ना कि इंसान हो या Stock market, है ना, रचना रानाडे का आपको वो सीन याद होगा, उन्होंने डायलॉग उन्होंने बोला था, अब किसका मुझे पता नहीं, है ना, इंसान हो या Stock market, जैसे जैसे वक्त आगे जाता है वो ऊपर ही जाता है, इजंट इट? तो Stock market एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट वाला गेम है जहां पर अगर आपके पास पेशेंस है तो डेफिनेटली आप, आपका पैसा आपको कमा के ही देगा। So don't worry about that, but उसके लिए आपको समझ बूझ रखने की जरूरत है और अच्छा स्टॉक लेके आने की।